Windows ten में notification प्रेजेंट करने का एक नया तरीका है action center. Action center सभी सिस्टम notification के लिए एक हब जैसा है। notification जैसे कि incoming email, security and maintenance, tips from Microsoft और भी बहुत कुछ। आज की क्लास में हम notification pane and action center के बारे में डिटेल में समझेंगे। हेलो दोस्तों, welcome to tutor era. मैं राजीव, आप सीखेंगे मेरे साथ Windows ten. ये Windows ten tutorial का फिफ्थ वीडियो है। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखे तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उसे ज़रूर देखिए अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो। इस वीडियो को पूरा देखना, कोई भी स्टेप स्किप मत करना। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको फ्यूचर में ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मिलती रहे। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पर।
Windows ten में जब भी कोई notification आता है, जैसे कि कोई ईमेल हो गया, कोई ऐप का notification हो गया, तो वो notification pane में आपको दिखेगा। आपको notification pane टास्क बार के एंड में क्लॉक के ठीक साइड में आपको दिखेगा, एक बटन है देखिए, इसको क्लिक करने से आपका नोटिफिकेशन पैनल ओपन हो जाएगा। ये नोटिफिकेशन पैनल बहुत हद तक आपके स्मार्टफोन के notification pane जैसा ही है। जब भी आप notification pane को क्लिक करेंगे एक साइड बार खुल जाएगा। इस साइड बार का ऊपरी हिस्सा टिप्स और ऐप्स notification के लिए है और निचला हिस्सा क्विक एक्शन बटन के लिए है। आप एक बार बाहर क्लिक कर दोगे तो आपका notification pane वापस बंद हो जाएगा। आप चाहे तो इसको शॉर्टकट की से भी ओपन कर सकते हैं। शॉर्टकट की है विंडो ए। आप कीबोर्ड से विंडो ए दबाइए, आपका notification pane कीबोर्ड शॉर्टकट से ही ओपन हो जाएगा। इसे बंद करने के लिए दोबारा आप विंडो ए को प्रेस करके बंद कर सकते हैं। मैं notification pane पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देखिए कुछ notification आया हुआ है। अगर मैं वो notification को ओपन करना चाहूँ तो किसी notification पर क्लिक करके मैं डायरेक्टली उस ऐप में चला जाऊँगा और उसका इस्तेमाल कर पाऊँगा। मैं इसे बंद कर देता हूँ। अब देखिए, अगर आपको notification को डिसमिस करना है, आपको ओपन नहीं करना है, तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए डिसमिस, यहाँ पे क्लिक करके आप उस notification को डिसमिस कर सकते हैं। इसी तरह से अगर सारे notification आपको डिसमिस करना है तो आप क्लिक कीजिए क्लियर ऑल notification. यहाँ पे आप क्लिक करके जितने भी notification आपको आया हुआ है उस सबको क्लियर कर पाएंगे। notification pane के निचले सेक्शन में जो बटन्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये है क्विक एक्शन बटन। इसके जरिए आप कोई एक्शन डायरेक्टली यहाँ से कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको सेटिंग्स में जाना है तो यहाँ पे ऑल सेटिंग में क्लिक करके डायरेक्टली आप सेटिंग में पहुंच जाएंगे। इसी तरह से अलग अलग एक्शन बटन इस्तेमाल करके आप अलग अलग काम कर पाएंगे।
कोलैप्स पे क्लिक करके क्विक एक्शन बटन्स को आप मिनिमाइज कर सकते हैं। हालांकि चार बटन आपको वैसे ही दिखाएगा और इसको एक्सपांड करके आपको सारे notification बटन यहाँ पे दिखाएंगे। यहाँ पे देखिए जो भी एक्शन बटन आपने ऑन किया हुआ है वो अलग कलर में दिखा रहा है, जैसे कि यहाँ पे ब्लू में दिखा रहा है, मेरा लोकेशन ऑन है तो वो दिखा रहा है। अगर मुझे लोकेशन को बंद करना हुआ तो मैं लोकेशन पर क्लिक करके लोकेशन को ऑफ कर पाऊंगा। इसी तरह से मैं वाईफाई को भी चाहूँ तो बंद कर पाऊंगा। notification pane में जो एक्शन बटन आपको दिखा रहा है ये अलग अलग कंप्यूटर पर अलग अलग तरह से दिखाएगा। Windows ten आपके कंप्यूटर के कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से ये नोटिफिकेशन बटन्स दिखाएगा। यहाँ पे सारे notification बटन नहीं दिखा रहे, और भी बहुत सारे ऐसे notification बटन है जो कि लैपटॉप या दूसरे कंप्यूटर पे आपको दिखाएगा आपके कंप्यूटर के कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से। तो जो यहाँ पे नहीं दिखा रहा है तो मैं उसका एक लिस्ट में बता रहा हूँ, उसका काम भी आपको बताऊंगा। अगर आपके कंप्यूटर में दूसरा कोई notification बटन दिखा रहा है तो उसका भी आप इस्तेमाल कर पाएंगे। तो एक एक करके देखते हैं कि कौन सा notification बटन का क्या काम है। एरोप्लेन मोड, इसका पहले नाम एरोप्लेन मोड था, अपडेट के बाद फ्लाइट मोड हो गया है। ये एक्शन बटन आपके कंप्यूटर को फ्लाइट मोड में डाल देगा। इसका मतलब आप वाईफाई, ब्लूटूथ वगैरह कुछ इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। ऑल सेटिंग्स, इससे क्लिक करके आप डायरेक्टली सेटिंग्स ऐप को खोल सकते हैं। Battery saver, battery saver action button का इस्तेमाल करके आप अपने लैपटॉप का बैटरी बचा सकते हैं। ब्लूटूथ, इससे आप अपने ब्लूटूथ एनाबल डिवाइसेस को कनेक्ट कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। ब्राइटनेस, आप अपने डिस्प्ले के ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हैं इस एक्शन बटन से। ये एक्शन बटन भी आपको लैपटॉप पर ज्यादातर दिखाई देगा। कनेक्ट एक्शन बटन, इस एक्शन बटन के जरिए आप ब्लूटूथ एनाबल डिवाइसेस को कनेक्ट कर पाएंगे। लोकेशन, आप अपना लोकेशन सर्विस को ऑन ऑफ कर सकते हैं डायरेक्टली notification pane से ही इसी एक्शन बटन के जरिए। नेटवर्क, इससे आप कौन से नेटवर्क पे कनेक्टेड हैं, कौन से वाईफाई पे कनेक्टेड हैं, आप डायरेक्टली देख सकते हैं नेटवर्क के थ्रू। नोट एक्शन बटन, इस एक्शन बटन के जरिए आप माइक्रोसॉफ्ट वन नोट पे नोट क्रिएट कर सकते हैं। प्रोजेक्ट, अगर आप डुअल मॉनिटर इस्तेमाल करते हैं तो आप अपने स्क्रीन को दूसरे मॉनिटर पर प्रोजेक्ट कर पाएंगे through this action button. Quiet hours, इससे आप अपना notification को डिजेबल कर सकते हैं थोड़ी देर के लिए, जैसे कि आप कह सकते हैं do not disturb mode में आप चले जाएंगे।
रोटेशन लॉक, अगर आप विंडोज को टैबलेट में इस्तेमाल कर रहे हैं तो इससे आप अपना ओरिएंटेशन बदल सकते हैं, पोर्ट्रेट या लैंडस्केप में स्विच कर सकते हैं इस notification बटन के जरिए। टैबलेट मोड, इससे आप मोड स्विच कर पाएंगे between desktop mode and tablet mode. V P N, आप किसी वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क V P N पे कनेक्ट कर पाएंगे वी पी एन एक्शन बटन के थ्रू। वाईफाई, इस एक्शन बटन के जरिए आप वाईफाई को ऑन या ऑफ कर पाएंगे अपने कंप्यूटर पर। तो ये था कुछ एक्शन बटन जो ज़्यादातर लैपटॉप या डेस्कटॉप पे आपको दिखाई देगा। इसका इस्तेमाल करके आप अलग अलग टाइप का एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं अपने कंप्यूटर पर। कस्टमाइजिंग notification, हम notification कैसे कस्टमाइज करेंगे। कस्टमाइजेशन में पहले देखते हैं कैसे क्विक एक्शन बटन को हम ऐड और रिमूव कर सकते हैं। अगर आपको कोई बटन इस्तेमाल में नहीं लेना है, आप नहीं चाहते कि यहाँ पे वो दिखाए, तो उसको आप चाहे तो बंद भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे, देखिए इसी notification pane पे राइट क्लिक कीजिए तो एक ऑप्शन आएगा एडिट। यहाँ पे आप क्लिक कर दोगे तो एडिट मोड में आ जाएगा आपका notification pane. यहाँ पे देखिए सारे एक्शन बटन के साइड में पिन का बटन आ रहा है। आप जिस एक्शन बटन को रिमूव करना चाहते हैं यहाँ से अनपिन कर दीजिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ फोकस असिस्टेंट, इसको हटाना चाहता हूँ तो क्लिक कर दूंगा, वो चला जाएगा। देखिए इसको करते हैं, वी पी एन पे क्लिक करके इसको रिमूव कर दूंगा। तो जो भी एक्शन बटन यहाँ पे आपको नहीं चाहिए आप उसको रिमूव कर पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल और एक करके देखते हैं। देखिए अगर आपका काम हो गया तो आप डाउन पे क्लिक कीजिए और बाकी notification जो भी रह गया वो आपको यहाँ पे दिखाएगा। इसको भी आप कॉलेप्स या एक्सपांड करके स्विच ऐसे कर पाएंगे। अगर आपको दोबारा से कोई बटन वापस लाना है तो वही प्रोसीजर फॉलो कीजिए, राइट क्लिक, एडिट कीजिए और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिखा रहा है ऐड। ऐड पर क्लिक करेंगे तो जितना भी एक्शन बटन आपने ऑन पिन किया हुआ है वो सारे नीचे दिखा रहा है। जिस एक्शन बटन को आपको दोबारा लाना है वहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ पे ऐड कर देंगे। ऐड पे क्लिक कीजिए, देखिए ऐड पे क्लिक कीजिए, मैं सारे ही वापस ले आया हूँ। और दोबारा से आपको डाउन में क्लिक करना होगा उसको सेट करने के लिए। तो ये तो हो गया आप कैसे एक्शन बटन को ऐड करेंगे या फिर उसको रिमूव करेंगे। अब देखते हैं रीअरेंज क्विक एक्शन बटन्स। अगर आपको अरेंज करना है, मतलब कौन सा notification बटन आपको ऊपर रखना है, कौन सा नीचे रखना है, कौन सा किसको कहाँ पे रखना है, आप कैसे रीअरेंज करेंगे। दोबारा से एडिट मोड में जाना होगा, राइट क्लिक करेंगे वहाँ पे और एडिट में क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे वो सब फिर से दिखा रहा है पिन बटन। सपोज मुझे कोई एक्शन बटन ऊपर चाहिए, जैसे कि मुझे वाईफाई को पहली जगह पे रखना है, तो मैं उसको ड्रैग करके ऊपर आके छोड़ दूंगा तो वो ऊपर आके सेट हो जाएगा। मैं इसको भी ऊपर ला के देख रहा हूँ और एक एक्शन बटन देखिए, ड्रैग एंड ड्रॉप, यहाँ पे ड्रॉप कर दिया तो वो उसकी पोजीशन में आ गया। इसी तरह से आपको जिसको ऊपर रखना है, जिसको जहाँ पे रखना है उसको ड्रैग करके उसके पोजीशन में रखिए। जैसे कि इसको मैं यहाँ पे रखना चाहता हूँ और नेटवर्क को भी ऊपर ले आते हैं। तो जो जिसका इस्तेमाल आप रेगुलरली कर रहे हैं उसको ऊपर रखिए, ऊपर चार बटन में, ताकि आप कोलैप्स इसको सेट करने के लिए मैं डॉन डॉन में क्लिक कीजिए। जब भी आप कोलैप्स में भी क्लिक कर देंगे तो ये चार जो आपने ऊपर रखा हुआ है वो एक्शन बटन हमेशा ऊपर दिखाएगा। इसका इस्तेमाल डायरेक्टली आप यहीं पे कर पाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि कोई ऐप का notification यहाँ पे ना आए तो आप उसी ऐप का notification बंद कर सकते हैं। इसके लिए आपको सेटिंग में जाना होगा। आप चाहें तो यहीं से भी सेटिंग में जा सकते हैं। यहाँ पे क्लिक कीजिए, ऑल सेटिंग में क्लिक कीजिए, आप सेटिंग में पहुंच जाएंगे। यहाँ से यहाँ पे सिस्टम पे क्लिक कीजिए, फिर नोटिफिकेशन एंड एक्शंस यहाँ पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे एक ऑप्शन दिखा रहा है get notification from this app, मतलब इस ये सारे ऐप आपको notification दिखा रहा है। यहाँ से किसी ऐप का notification आप बंद कर पाएंगे। जैसे कि अगर आपको ईमेल का notification नहीं चाहिए तो ये मेल सेक्शन में इसको ऑफ कर दीजिए, अब मेल ऐप का notification आपकी स्क्रीन पर नहीं आएगा। मैं दोबारा से ऑन कर देता हूँ। इसी तरह से आप जिस ऐप का notification बंद करना चाहें वहाँ से ऑफ करके बंद कर पाएंगे। और एक ऑप्शन देखिए, अगर किसी ऐप पे आप क्लिक कर दोगे तो उसमें उसका एक्स्ट्रा सेटिंग्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, number of notification visible in action center, मतलब यहाँ पे दिखा रहा है कि तीन notification आपको action center में दिखाएगा। यहाँ पे क्लिक करके आप चाहे तो उसको बढ़ा सकते हैं। अगर मैंने इसको पाँच सिलेक्ट कर दिया, वो पांच notification notification pane पे आपको दिखाएगा। अगर आप इसको चाहे तो कम या ज़्यादा यहीं पे कर पाएंगे। मैं वापस से तीन कर रहा हूँ। यहाँ से उसका प्रायोरिटी भी आप सेट कर सकते हैं। Priority of notification in action center, तीन ऑप्शन है, normal priority, high priority and top priority. आप जो प्रायोरिटी रखना चाहे उसको रख सकते हैं। इसको मैं बंद कर देता हूँ। इसी तरह से आप notification pane को अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं और बेहतर इस्तेमाल के लिए।
आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपका कोई सवाल या सजेशन हो तो नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिए और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Keep watching.